हेलो गाइस, कैसे हो? आई होप आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, क्या आपको पता है कि अधिकतर आदमी अभी पेट के शिकायत के कारण, पेट के बीमारी के कारण अधिकतर अधिक मोटे एक एक रकम एक फीस के रूप में डॉक्टर को जाकर देते हैं। आखिर क्या कारण है? सभी बीमारी का जड़ हम लोग के क्या कारण है कि सभी बीमारी इतना ज़्यादा पड़ते हैं? गैस का प्रॉब्लम, पेट का प्रॉब्लम, बाथरूम नहीं खुलासा होना, उसका क्या कारण है? देखिए, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है और सबसे ज़्यादा बीमारी का होने का कारण यही है कि हम लोग का बाथरूम स्टूल खुलासा नहीं होना। बाथरूम, जी हाँ, अगर बाथरूम आपका खुलासा नहीं होगा, पैखाना खुलासा नहीं होगा तो आपको अनेक तरह का बीमारी होगा और जो भी आप खाना पीना खाते हैं वह आपको कभी भी आ, सही ढंग से देह में खाया पिया नहीं लगेगा। तो सबसे बड़ी बात है कि हम लोग अपनी आदत से बाज नहीं आते हैं। हम लोग को खाना पीना कब क्या खाना चाहिए, कैसे शेड्यूल होना चाहिए, ये चीज़ हम लोग भूल गए हैं। हम लोग खाते ही नहीं है सही ढंग से। तो पेट हम लोग का समस्या होने के कारण आप लोग को अधिकतर आदमी देखिए सबसे ज़्यादा यूज होने वाला दवाई अभी खाली पेट में खाने वाला दवाई पेन डी, जो गैस का दवाई आता है, पेनिसिलिन इस टाइप का जो गैस का टैबलेट आता है, लोग बहुत सारा पेन डी टाइप का टैबलेट जिसमें पेंटोप्राजोल मिला हुआ रहता है, जिसे पेंटोप्राजोल डोमपेरिडोन मिला हुआ टैबलेट रहता है, ये सब बहुत सारा लोग यूज करते हैं। गैस होने का क्या कारण है? खा लोग खाना तो अभी आ, पहले के समय में अभी का खाना का अगर देखा जाए, शेड्यूल देखा जाए तो लोग अच्छा खाना खाते हैं। एक गरीब के घर में भी अच्छा खाना खाते हैं, लेकिन उनको देह में नहीं लगता। उनका देह में नहीं लगने के कारण क्या है? उनका देह में नहीं लगने के कारण मुख्य कारण है कि उनका पेट सही नहीं है, उनका डाइजेस्टिव सिस्टम सही नहीं है, जिसके कारण खाया पिया उनका देह में लगता नहीं है। तो दोस्तों, सबसे बड़ी बात है कि हम लोग खाने का ढंग भूल गए हैं। खाने कब क्या खाना चाहिए ये हम लोग को पता नहीं है। तो दोस्तों, सबसे बड़ी बात है कि हम आपको रात के खाना से मैं बता रहा हूँ कि जब हम लोग रात का खाना खाते हैं तो क्या कब खाना चाहिए। रात का खाना हम लोग को छः से बजे से लेके सात बजे, सात बजे से लेके आठ बजे तक में, नौ बजे तक में, मैक्सिमम नौ बजे तक में खाना खा लेना चाहिए, ताकि सोने से पहले कम कम से कम दो घंटा या एक डेढ़ घंटा भी हम लोग को पेट में खाना खा के इधर उधर घूमे या आप रेस्ट करिए या उस टाइम में रहना चाहिए। उसके बाद ही हम लोग को बेड पे जाकर सोना चाहिए। उससे होगा क्या, एक खाना सही ढंग से, व्यवस्थित ढंग से हम लोग का शरीर में लगेगा, जिसके कारण हम लोग को शरीर को पचाने में एक उचित समय मिल पाएगा, जो हम लोग शरीर उस खाना को अच्छा से डाइजेस्ट कर पाएगा, जिसके कारण हम लोग को खाया पिया देह में लगेगा। और दूसरे बड़ी बात है कि और रात को आप अपना मुंह साफ जरूर करें। मुंह साफ करने का मतलब ये नहीं कि आप ब्रश लेके पूरा रगड़ रगड़ के साफ कर रहे दांत को, ये नहीं।
दांत साफ करने का, मुंह साफ करने का मतलब है कि अच्छा से आप कुल्ला कीजिए, उंगली से आप दांत को अच्छा से इधर उधर से दोनों रगड़िए, अच्छा से साफ हो जाएगा। तो बहुत होने के बाद और सबसे बड़ी बात है, पेट का शिकायत होता है, इतना गैस होने के कारण है, आप रात को जिभिया करके सोइए। देखिए जिभिया में करने से होता क्या है, हम लोग के जीभ में एक छोटे छोटे सेंसर होते हैं, बने होते हैं, जो जो हम लोग के हार्ट, लीवर और हम लोग के जो किडनी, उसमें संपर्क जुड़ा होता है। हम लोग के जीभ के जो छोटे छोटे दाना बने होते हैं, दाना जो हम लोग का लीवर, किडनी, पचाने का सिस्टम जो भी हम लोग का शरीर में है, वो टोटल से वो से उसका लिंक रहता है, जुड़ा हुआ रहता है। जब हम लोग का जीभ साफ रहते हैं, हम लोग का मुंह साफ रहता है, तो हम लोग का पेट में डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा से होता है, हम लोग का खून का रिफाइनिंग अच्छा होता है, हम लोग का जो शरीर में जो खाना पचाने का जो जो एक केमिकल जो रिलीज होता है, एसिडिक एसिड जो रिलीज होता है, जो एसिड रिलीज होता है, वो सही ढंग से उचित मात्रा में खाना में हम लोग को पेट में जाके आ, मिलते हैं हम लोग का डाइजेस्टिव सिस्टम में। उसके बाद हम लोग को अच्छा से खाना पचते हैं। और मॉर्निंग में उठने के बाद जिस तरह हम लोग सुबह में अपना खाया हुआ रात का जूठा बर्तन सुबह साफ करते हैं, ठीक उसी तरह हम लोग का पेट का भी सफाई होना चाहिए। देखिए पेट का सफाई कैसे होगा, तो सुबह हम लोग खाली पेट उठने के साथ, हो सके आपको चाहे तो कुल्ला करना चाहे तो कुल्ला कर सकते हैं। कुल्ला करने के बाद खाली पेट हम लोग को एक गुनगुना पानी में आधा नींबू काट के उसमें निचोड़ के उस पानी को पीना है। उस पानी को डेली खाली पेट गुनगुना पानी में नींबू, आधा नींबू को काट के उसमें निचोड़ के पीने से, एक गिलास पानी पीने से, एक या दो गिलास पी सकते हैं, दो गिलास पी लीजिएगा। उससे होगा क्या, पीने के बाद आधा घंटा के बाद ऑटोमेटिक आधा घंटा पंद्रह मिनट बीस मिनट के बाद आपको बाथरूम लगेगा। तो वो पानी जो है ना आपके शरीर के जो भी ए, जो एनिमेशन के थ्रू मैं आपको दिखा रहा हूँ, लार्ज इंटेस्टाइन और आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन में जो भी पानी सुबह मॉर्निंग में पीते हैं वो क्या हम लोग का एब्जॉर्ब होता है, जो बड़ी आंत में एब्जॉर्ब होता है, जिसके कारण हम लोग का स्टूल को क्या करता है वो एक, एक नॉर्मल ढंग से एक नॉर्मल करता है। एक नॉर्मल अगर हार्ड स्टूल रहता है तो उसको नॉर्मल करके हम लोग को बाथरूम खुलासा करता है, जिससे हम लोग को अच्छा फील महसूस होता है। दोस्तों आप ये चीज़ महसूस किए होंगे, जिस दिन बाथरूम खुलासा होगा, जिस दिन पैखाना खुलासा होगा, उस दिन दिमाग भी अच्छा काम करता है, उस दिन अच्छा मन लगता है, उस दिन सोचने की शक्ति बढ़ जाता है। तो जब तक हम लोग का खुद का बाथरूम खुलासा नहीं होगा तो तब तक ऑटोमेटिक आपको गैस बनेगा, खाया हुआ आपके शरीर में नहीं लगेगा, तो ऑटोमेटिक आपको कोई भी चीज़ सही ढंग से काम नहीं करेगा। तो रात में सोने से पहले दो घंटा पहले खाना खाना है और मॉर्निंग में करना क्या है, आपको सुबह उठने के साथ खाली पेट पानी पीना है। दोस्तों इसके फ़ायदा और नुकसान तो बहुत है, और फ़ायदा के बाद बारे तो जितना बोलेंगे उतना कम है, उतना वीडियो बड़ा नहीं हो, इसीलिए मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ कि सुबह कम से कम जिस प्रकार हम लोग जूठा बर्तन को साफ करते हैं, ठीक उसी तरह हम लोग को करना क्या है कि हम लोग मॉर्निंग में उठ के गर्म पानी में गुनगुना कर पिए और इससे हम लोग को फ़ायदा।